हलो नमस्कार आदाव शर्षियता मैं आपका मास का दोस्त स्वरव गुपता स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल दाइस्टेडी एक्सपर दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं अभी हम कर रहे हैं SSC CGL 2019 प्रिलिम्स में आए हुए कोश्चन का डिसक्रिशन जिसके क्रम में हमने इससे पहले CGL 2019 के 1st day के 1st shift यानि 3 मार्ज की पहली shift के कोश्चन का डिसक्रिशन किया था दोस्तों अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है या उस वीडियो से रिलेटेड आपको SSC CGL के 1st day के 1st shift की PDF फाइल आपको अभी तक प्राप्त नहीं हुई है तो तुरंद जाएं हमारे टेलिग्राम चैनल दा इस्टेडी एक्सपर और वहाँ पर आप टाइप करें तो दोस्तों आज हम सुरू करने वाले हैं SSC CGL 2019 प्रिलिम्स के 1st day के 2nd shift के questions में जिसमें हमारा सबसे पहला question है समान धारिता की छमता की दो बूदले संतरे के रस से क्रमसा 35% और 33 सही एक बटे 3% तक भरी हुई है फिर क्या होता है वे सेब के रस से पूरी भरी जाती है और फिर उन दोनों बरतनों की समगरी को एक दूसरे बरतन में खाली कर दिया जाता है तो अब आपको बताना है कि उस तीसरे पात्र में सेब के रस की मात्रा कितनी है प्रतिशत में तो दोस्तों देखिए अगर इस तरह कि कोशन आपको पेपर में मिलते हैं तो मेरा मानना है कि आप अगर इसमें अपने आप्शन का प्रयोग करेंगे तो सायद आपको ज्यादा आसानी और ज्यादा अकुरेशी के साथ कोशन मिलेगा तो दोस्तों सुरू करते हैं कोशन देखिए अभी क्या है सबसे पहले उन्हें ने बोला है संतरा संतरे का रस देखिए पहले वाले में उन्हें बोला है 35 परसन और दूसरी बोतल में बोला है 33 सही 1 बटे 3 परदिशत दो बोले हैं अच्छा बाकी अब जब सेब से इसे पूर 65% आया होगा और इसको अगर हम देखें तो ये कहीं ना कहीं 6,6 सही 2,3 प्रतिसत इस बोतल में आया होगा अब जाहिर सी बात है इन दोनों को मिला करके ही तो तीसरी बोतल में डाला गया होगा हाँ या न और आपको मालूम है जब दो कॉंटिटी को मिलाया जाता है तो तीसरी कॉंटिटी छोटे वाले से कम नहीं होगी और बड़े वाले से जादा नहीं होगी कहने का मतलब ये है कि तीसरे बोतल में जो सेब होगा वो 65% और 6,6 सही 2,3 प्रतिशत के बीच में होगा और इस हिसाब से आपके पास केवल ऑप्शन भी जो की 65 सही 5,6 प्रतिशन बोल रहा है यही सही होगा बागी के ऑप्शन इस डोमेन के बीच में नहीं आ रहे हैं देखा दोस्तों कोशन देखने में difficult हो सकते हैं बट उनके solution में आपको मुझे नहीं लगता किसी तरह की कोई problem आएगी बढ़ते हैं दोस्तों अपने दूसरे कोशन नमबर 2 की कोशन हमारा कुछ इस तरह से है x की power 4 प्लस x square y square प्लस y की power 4 बराबर सायद दिया गया है 21 ठीक है और फिर कहा गया x square प्लस x y प्लस y square बराबर यह 7 की बात कर रहे है हमने का यह भी ठीक है अब देखें आपको थोड़ा सा formula याद हो तो आपको याद होगा x square minus x y plus y square इन दोनों का गुड़न खंड इस वाले के बराबर होता है यादि यहाँ पर 100% कितना आना चाहिए दीन आना चाहिए पका अब देखें हमें 1 upon x square plus 1 upon y square या इसको आसान भासा में बात करें अगर थोड़ा सा solve करें तो x square plus y square upon x y का whole square हमें पता करना है कोशन को चेक कर लिया गया है जी हाँ ठीक है अब देखें दोस्तों बढ़ते हैं अगर अभी हम इन दोनों को जोड़ दें हाल फिल हाल ओपर 5 आएगा हाला कि यहाँ पर 2 पे है आपके पास 5 लगा हुआ है अब हमें क्या चाहिए x y तो x y के लिए दोनों को हम घटा देते हैं यह plus यह minus और यह minus तो यह आपका कर जाएगा 2 x y बराबर देखने में हमारे पास आ रहा है 4 यानि x y बराबर 2 और 2 का square यानि कि अब हमारा जो answer आने वाला है वो plus का 5 by 4 यानि कि आपका option c पूरी तरह से सही है दोस्तों समझेगा नीचे whole square आ रहा था तो कहीं ना कहीं हम अपने question से भी यह पहले अंदाजा लगा सकते थे कि उपर 5 और नीचे number का perfect square होना चाहिए और अगर हम इतना भी देख लेते तो हम option c को पहले ही सही कह सकते थे बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले question number 3 कुछ इस तरह से है यदि डीलर किसी वस्तुका मूले क्रैव मूले से 40% जादा अंकित करता है और उसे अंकित मूले पर 20% और 25% की दो कर्मिक छूट के साथ एक ग्रहा को बेज देता है और उसे 140 रुपे की हान हुई तो आपको वस्तुका क्रैव मूले बताना है तो देखे बड़ा आसान सा है 100 की चीज को उसने पहले मार कितने की किया 140 का कर दिया फिर उसने 20% 20% का मतलब है 4 बटे 5 और 25% का मतलब होता है 3 बटे 4 पर बेच दिया तो इसको अगर हम solve करेंगे भाई तो हमें मिलेगा अब देखे 28 ती आई नहीं मालूम है अगर 28 ती आई नहीं मालूम है तो आप देख सेते यह 4 आगया और यह 84% तो 100 कीची 84 पर नुक्सान कितने % का हुआ 16% का और यही 16 आपको जो दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है 140 का तो आपको बताना है 100% बराबर तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर आपको कोई दिक्कत आने वाली है बिकाज यह 25 हो गया यह 4 आप इसको काटेंगे तो 35 यहाँ पर 35 इंटू 25 अब आप 275 125 मुझे लग रहा है 800 75 आपका आंसर हो जाएगा तो देख रहे हैं दोस्तों मैंने पहले ही बताया आपको पेपर थोड़ा IG है थोड़ा common sense की जरूरत है आपके कोशन बहुत आसानी से निकलेंगे कोई बहुत बड़ी बात इन कोशन में नहीं है बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले कोशन नमबर 4 कियो तो दोस्तों हमारा अगला कोशन नमबर 4 हमारे DI से related है जहां दिया गया है कि चार कंपनिया आपको दी गई है A, B, C, D चार कंपनिया दी गई है जिसमें इंजिनेरों के भरती की संख्या को दिखाया गया आपको बताना है वर्स 2017 तक कंपनी द्वारा भरती किये गए इंजिनेरों के कुल संख्या 2014-17 यानि आपको सारे इंजिनेरों को आड करना है और 2019 में उन सभी चारों कंपनियों द्वारा भरती किये गए कुल संख्या का कितने प्रतिशत अधिक है तो दोस्तों पहले 2014-2017 में एक कंपनी का देख लेंगे पूरा तो एक कंपनी का 2014-2017 अगर आप जोड़े तो 120, 32, 32, 128 और 140 और फिर आप मीचे के चारों को जोड़ करके परसंटेज देख लीजिए आपका 4% यानि की option A पूरी तरह से सही हो जाएगा इस क्रम में दोस्तों बढ़ेंगे अपने अगले कोशन नमबर 5 की ओर तो दोस्तों हमारा अगला कोशन नमबर 5 कुछ इस तरह से है एक रेश ट्रैक एक रिंगी के आकार में है जिसकी आंतरिक और बाहरी परधी क्रमसा 440 और 560 मीटर है 6 रुपए प्रति मीटर के इस साब से ट्रैक पर समतल करने पर क्या मानोगा और पाई का मानोगा तो दोस्तों अगर हम ट्रैक की बात करें तो मुझे लगता है ट्रैक कुछ इस तरह से होगा आपका एगरी है और आपको ये वाला हिस्सा बताना है कितने रुपए के हिसाब से 6 रुपए पर मीटर के स्कॉर से तो दोस्तों समझ में आ रहा है छोटे वाले की रेडियस को हम आर मान लेते हैं और बड़े वाले को हम लोग कितना मानते हैं कापिटाल र तो वो जो हिस्सा आएगा वो कहीं न कहीं आपके पास आएगा पाई आर प्लस आर और आर मान लेते हैं यानि हमको दोनों आर चाहिए अब दोनों आर के लिए हमको जाना पड़ेगा वहीं पर तो छोटी वाले के लिए 2 2 पाई यार बड़े वाले के लिए 2 पाई यार बड़ा वाला तो इसके लिए 22 बटे 7 और अब गर हम देखें तो दोनों में नीचे पाई लिया आते ना पाई कड़ भी जाएगा और बराबर आपको दिया है कितना 440 ठीक है तो 440 का मतलब हो गया आर बराबर 220 बटे पाई पक्का और उसी तरह आप देखोगे तो कापिटल आर भी 506 दिया गया है 506 को काटेंगे तो मुझे लग रहा है 253 बटे पाई आप यहां रख दीजिए तो देखें पहली बाद तो इन सभी के नीचे पाई आने वाला है और मुझे लगता है पाई पाई काट देते हैं पाई पाई काट देते हैं तो देखें यहां भी पाई आएगा यहां भी नीचे पाई आएगा एक पाई कर जाएगा एक तो 7 बटे 22 लिख लेते हैं इंटू, भाई देखिए ये इसके नीचे आर के नीचे पाई आया था, इसके नीचे भी पाई, पाई पाई कर गया, अब क्या है इन दोनों का, आप एक बार जोड ले लेंगे, तो जोडेंगे तो मुझे लग रहा है 473 इंटू, घटाएंगे तो मुझे लग रहा है आएग एक चीज आप समझ लेजी, अब यहाँ पर हमारे लिए समझने के लिए चीज आ चुकी है, देखिए 11 दुना 22, 11, 44, 11, 33, 11, 33, हमारा आइंसर पहले अगर आप देखें तो 11 गुडे 3, अच्छा 2 इसको काट देगा, ये बता रहा है इसके लिए, आइंसर 11 से डिवीजबल ह होना चाहिए, आप अपने चारों आप्शन को देखें, उसमें आप्शन B और आप्शन D हैं, जो 11 से कट रहे हैं, ठीक है, उसके साथी साथ, एक तीन ये है, एक तीन ये है, दो तीन का मतलब हो गया, कि हमारा आइंसर 9 से भी डिवाइड होना चाहिए, और अगर हम यहाँ के बात करेंगे, 9 से डिवीजन में, तो केवल आपका ऑप्शन D है, यहाँ पर जो 9 से डिवाइड हो रहा था, इसलिए आपके कोशन नमबर 5 का एंसर हो जाएगा, टी आप्शन, तो दोस्तों क्या देखा हमने, सबसे पहले डिविजवलिटी टेस्ट आफ 11, देन आप्ट आइंसर निकलेंगे, बस थोड़ा सा धार का साथ दीजिए, लग आपका चांस खुद देगा, बढ़ेंगे दोस्तों अगले कोशन नमबर 6 की ओर, देखिए दोस्तों कोशन नमबर 6 जो आपको दिया गया है, मैं आपको बता दूँ, यह कोशन बहुत पहले से हर बार आता है, आपका सीजियल मैंस में भी इस कोशन के आने की पूरी संभा होना है, यह ना होकर करके यह कॉंसेट है, हमारा एक फॉर्मला होता है, A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस C क्यूब, यह फॉर्मला आप हमेशा याद रखिएगा, A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस C क्यूब माइनस 3 A B C बराबर A प्लस B प्लस C और दूसरे ब्राइकेट में A स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर प्लस C माइनस A B माइनस B C माइनस C हैं, दोस्तों इस फॉर्मले पर एलजबरा के पोर्सन से एक कोशन 100% पेपर में आता ही आता ह जैसे अब ही हम यहाँ पर अब क्या हम लोग करते हैं कि अगर a plus b plus c 0 हो जाता है तो उस case में हमको मिलता है a cube plus b cube plus c cube बराबर 3abc अब इसी चीज को ध्यान में रखते हुए हम अपने अगर question को देखें तो हमारे question को आप देख रहे हैं दिया गया है a plus b minus c का whole cube plus a minus b plus c का whole cube minus 8 को हम 2a का whole cube लिख सकते हैं इसका मान चाहिए तो दोस्तों पहले हम देख लेते a plus b plus c अब दिखेंगे नहीं a plus b c में देखेंगे c c कर जाएगा b b कर जाएगा a यानि हमारा a plus b plus c बराबर 0 आ रहा है तो ये बराबर हो जाएगा किसके 3 a b और c ये यानि कि ये हमारा हो जाएगा 6 से और इस चीज़ को जब हम अपने option में देखेंगे तो हमारा option ने सही हो जाएगा यानि कॉंसेट हमने क्या लगाया है a q plus b q plus c q बराबर 3 a b c हजा है दोस्तों एक चीज़ और समझेगा ये minus का था तो minus जाएगा तो ये minus में आएगा तो इस minus को आप कहीं पर भी ले जा करके अभी जैसें यहीं पर कर दें तो ये हमारा जो सही option आएगा 6a a plus b minus c बना रहने देते हैं और ये हो जाएगा b minus a और minus c यानि कि आपका option number a फिर भी सही हो जाएगा बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 7 की ओर तो दोस्तों हमारा अगला question number 7 कुछ इस तरह से है किसी ब्रस्त के चारों और a b c d एक चतुरभुज खीचा गया है और a b बराबर b c c d दिया है a d बताना है तो मतलब पहले चतुरभुज बना है ये मतलब एक ब्रत के चारों खीचा गया है ये a b c d तो यहाँ पर दोस्तों एक छोटी सी property बताना चाहूंगा कि अगर किसी चतुरभुज की चारों गुजाएं ब्रत को इस पर स्किरती है तो सम्मुख गुजाओं का यह यह या या बी प्लस c d बराबर होगा b c प्लस ad यह आप लोगों को पता है अब यहाँ पर आप देखेंगे तो a b बराबर 8 दिया गया है b c 7 दिया गया है c d 6 दिया गया है अब दोगों दोस्तों paper मत करो यह 8 6 14 यह 14 है तो इन दोनों का जोड़ भी 14 होना चाहिए 14 तब होगा जब आपके x कामान कितना होगा 7 होगा जी हाँ यानि कि आपका option c पूरी तरह से सही है बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 8 की हो तो दोस्तों हमारा अगला question number 8 देखें अगेन डियाई यानि data interpretation से दिया गया है जहाँ पर आपसे बताया गया है 2014 और 2017 में company भी द्वारा भरती किये गए इंजिनरों की कुल संख्या 2015 से 2019 तक c द्वारा भरती किये गए इंजिनरों की कुल संख्या के तो दोस्तों बड़ा आसान सा है यहाँ पर 14 से 16 में b वालों को जोड देंगे और 2015 से 19 तक c वालों को जोड करके percentage निकाली है आपका option 4 39.2 एकदम सही हो जाएगा तो दोस्तों डियाई के question बहुत आसान थे कोई complicated नहीं थे इसलिए मैं आपको अभी डियाई के questions को discuss नहीं करा रहा हूं बट आपको answer बता रहा हूं आप question करिए अगर आपको इन में problem आती है तो आप हमारे telegram channel the study x पर masses कर सकते हैं आपको उसका solution provide करा दिया जाएगा अब बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 9 के ओर तो दोस्तों हमारा अगला question number 9 कुछ इस तरह से है cos 6 85 plus theta minus 6 theta minus 5 या 5 हां 5 minus theta plus 10 55 plus theta minus 6 35 minus theta ये question आपको दिया गया है तो दोस्तों यहां अगर सम्मेर देखें तो मुझे लगना देखते हैं आप भी जमच जाओगे कि theta वराब 5 डिगरी रख दो जैसे ही 5 रखोगे ये ये हो जाएगा cos 90 ये हो जाएगा 6 0 ये हो जाएगा 10 60 और ये हो जाएगा 6 ये 6 ना हो करके मुझे लगना caught था जी हाँ ये यहाँ पर caught दिया गया है ये caught कर दिया caught 30 तो दोस्तों ये 1 होता है ये minus 1 होता है ये root 3 होता है ये minus root 3 सब को आराम से आप काटेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका answer 0 यानी की आपका option C पूरी तरह से सही है तो देखिए दोस्तों टेग्नाव वेंटरी में सबसे पहले जब कभी भी आप question को करिए आपका जो सबसे पहला step होगा to find out the value of theta जैसे ही आपको theta की value मिल जाती है आपका answer बहुत आसानी से निकलेगा बढ़ेंगे दोस्तों अपने आगले question number 10 की ओर तो दोस्तों हमारा question number 10 कुछ इस तरह से है 6 theta minus 10 theta upon 6 theta plus 10 theta बराबर दिया गया है 3 बटे 5 जी हाँ और आपको बताना है cos 6 theta plus cot theta upon cos 6 theta minus cot theta का मार तो दोस्तों एक चीज तो यहाँ से clear हो रही है कि यह plus में है तो उपर वाला मान खैर वहाँ से आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है अब हम लोग देखते हैं अपने question को तो दोस्तों अगर इस question को हम सही से देखें तो यह क्या लिखा हुआ है 1 minus sin theta कि right angle triangle जब हम बनाएंगे तो आपका lump 1 यह 4 यानी की आधार बंद्रा हो गया कोई दिक्कत नहीं और यह जो लिखा हुआ है आप सब जानते हो यह हमारा लिखा हुआ है 1 plus cos theta upon 1 minus cos theta या आपको अगर यह नहीं भी करना है नहीं करते हैं आपको मालूम है इन दोनों के नीचे sin आएगा sin मतब बेस इन सभी का जो बेस है वो बड़ाबर होता है जैसे cos theta अब cos theta हमारा क्या होता है बताइए cos theta हमारा करन होता है 4 plus root 15 और यह आएगा 4 minus root 15 यहाँ से value निकाल लिए अब देखें दोस्तों conjugate से multiply करोगे तो नीचे तो 16 minus 15 एक हो जाएगा इसका square आएगा तो जब इसका square होगा तो 4 का square 16 plus 15 पहली बात तो 31 होना चाहिए और plus में root 15 होना चाहिए 31 और plus root 15 आपका के ओल option A में है यहाँनि आपका answer है 31 plus 8 root 15 जो की पूरी तरह से सही है अब बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 11 की तो दोस्तों हमारा अगला सवाल number 11 कुछ इस तरह से है x square plus 3x plus 1 बराबर 0 तो x की power 6 plus 1 upon x की power 6 बराबर आपसे पूछा जा रहा है तो मुझे लग रहा है यह बढ़ी आसानी से हम बता सकते हैं यह minus 3 अब देखे दोस्तों power 6 पूछा गया है तो दोस्तों power 6 कैसे आएंगे हमारे पर दो तरीके हैं या तो हम पहले इसका square करें फिर cube करें या पहले cube करें और उसके बाद में इसका square करें तो समस्दारी आपकी इसी में रहेगी कि पहले आप इसका cube निकाल लो तो जब cube निकालते हैं तो हमारा क्या होता है P cube प्लस है तो यहाँ पर क्या अगर प्लस है तो यहाँ minus minus plus हो जाएगा 9 यानि यह हमारा कितना जाएगा minus का 18 X cube प्लस होन पॉन पॉन X cube परावर minus का 18 और जब इसका आप square करोगे तो यही तो आएगा cube का square यह क्या होता है minus का 18 का square और अगर यहाँ पर प्लस है तो यहाँ आप लिखते हो minus का 2 तो जब आप करोगे तो 324 minus 2 then your answer will be 322 322 और जब आप यह ऐसा बोलोगे तो आपको पता चलेगा कि आपका option C पूरी तरह से सही है क्या किया हमने हमने सबसे पहले cube निकाला cube हमारा minus में आया फिर उसी cube का हमने यहाँ पर square कर दिया बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 12 हमारा अगला सवाल number 12 कुछ इस तरह से है अनू किसी वस्त का बिक्रे मूल उसके उत्पादन की लागत से 25% अधिक निश्चित करती है यद उस उत्पादन की लागत 20% बढ़ जाती है और उसका बिक्रे मूल के ओ 10% बढ़ता है तो उसका लाब प्रतिशन बहुत आसान है देखिए दोस्तों अनू ने पहले 100 की चीज़ को 125 बनाया ठीक है लेकिन अब क्या हुआ ये 100 बन गया 120 का बट अनू ने क्या किया इस 125 में केवल 10% बढ़ाया तो 12.5 मतलब इसको कितना किया किया ओल इनोंने 137.5 120 की चीज़ 37.5 फायदा के ओल 17.5 का ले रहे हैं कहां से ले रहे हैं 120 से इंटू 100 एक जिरो इसको काटेगा एक जिरो इसको काटने में चला जाएगा 12 जब इसको काटेगा तो 12 एकम 12 14.6% के आसपास का फायदा उसको मिलने वाला है जी हां आपका ओप्सन सी पूरी तरह से सही हो गया बैस 100 की चीज़ 120 हो गई लेकिन जो आप 125 का बेच रहे हैं आप 107.5 का बेचने लगे यानि इन दोनों का डिफरेंस 17.5 आपका प्रॉफिट था CP आपका 120 था प्रॉफिट पर्शन आपका 14.6 सही हो चुका है बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले कोश्चन नमबर 13 की कोश्चन नमबर 13 पर आने से पहले मैं आपसे एक बार फिर कहना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल Dye Study X को सब्सक्राइब जरूर करें और डिस्क्रेप्शन बॉक्स में हमारे टेलिग्राम चैनल Dye Study X का लिंक दिया गया है आप वहाँ जाकर के हमारे चैनल Dye Study X से जुड़ सकते हैं जहां पर मिलते हैं आपको सबसे Most Updated Study Material साथी साथ जितने भी वीडियो चापको कराए जा रहे हैं इनकी पीडिया भी हम अपने टेलिग्राम चैनल पर अबलेबिल कराते हैं साथी साथ दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेर चरूर करिएगा बढ़ते हैं दोस्तों Question No.13 की ओर जहां ये कहा गया है कि पहली चार संख्याओं का ओसत पांचुई संख्याओं का तीन गुना है तो अगर हम पहली चार संख्याओं का ओसत माल लेते हैं जोड M by 4 तो ये जो हमारी X का तीन गुना है यानि कि पहली चार संख्याओं का जो सम है वो कितना हो गया? बार X ठीक है? उसके बाद अगर हम पांचवी संख्या भी जोड दे तो ये बन गया पांचो संख्याओं का हेवरेच और ये बराबर आपको दिया गया है अपने कोशन में अगर आप देखें तो 85.8 ओके तो यहाँ अगर हम देखें तो X बराबर एक इस टेप में आगे की ओर जा रहा हूँ आप ना समझ में है तो बताईएगा ते 13 इसको अगर हम देखेंगे तो 13 6.6 और जब आप करने जाओगे तो X बराबर आपको मिलेगा 33 जी हाँ यानि की आपकी जो पांचोई संख्या है वो 33 यानि की option भी आपका पूरी तरह से सही है क्या किया दोस्तों पहले चारों संख्याओं का योग हमने निकाल लिया 12X पांचोई संख्या जोड़के पांच से डिवाइट यह हो गया इनका एवरेज जो दिया गया था 85 दसमलोग X कमान निकालना था वो हमने सीधे निकाल दिया कई बार दोस्तों आपका जो करने का बेसिक मैथट है वो आपके नॉर्मन मैथट से जादा आसान होता है तो बेसिक पर कमान चरूर रखेगा बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले कोशन नंबर 14 तो दोस्तों हमारा अगला सवाल नंबर 14 बहुत आसान है कहा गया है कि यहाँ पर एक संभाहुत रूभुज है ABC और इस संभाहुत रूभुज ABC में A से भुजा BC पर एक परपंडिकुलर डाला गया है और आप सबको माल है कि यह जो AD होता है यह हमारा होता है रूड 3 by 2A और यही आपको दिया गया है कितना 4 रूड 3 तो यानि कि इस संभाहुत रूभुज की प्रते गुजा 8 cm है और आपको परिमीटर माल बताना है तो 8, 8, 8 यानि 8 गुड़े 3 परिमीटर आपका है 24 cm यानि कि अगेन आपका Option P पूरी तरह से सही है आसान सा सवाल था इसलिए बहुत ज़्यादा इस पर जोर नहीं दिया है बढ़ेंगे अपने अगले कोशन नंबर 15 की तो दोस्तों हमारा अगला सवाल नंबर 15 भी DI से रिलेटेड है तो DI में आपको बताना है कंपनी A और B द्वारा 2015 और 2018 में भरती किये गए चौदा करके देख लिजेगा नहीं तो सल्यूशन हमने आपको बताया है टेलीग्राम चैनल पर प्रवाइट करा दियेंगे इसका क्योंकि यहां पर काल्कुलेशन है कोई धर्णपूर्णांक X से डिवाइट किया जाता है तो आपके पास रिमेंडर जिहां यानि की सेश आठ बचता है तो आपको यह बताना है कि कितने मान X के यहां पर पॉसिबल है तो दोस्तों इस सवाल को थोड़ा सा छोटा करके पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आपसे कहा जाए कि 50 को X डिवाइट करें और सेश फल कितना आए दो तो सिंपल सी चीज है कि आप क्या करोगे आप 48 को डिवाइट करने वाले नंबर को ढूड़ लो क्यों 48 तक जैसे माली जी खुद 48 है 50 को डिवाइट करेंगा दो आएगा उससे पहले 48 को कौन डिवाइट करता है 24 अब 24 क्या होगा 48 तक डिवाइट कर देगा अब 50 को 24 से डिवाइट करो दो आजाएगा कि नहीं आजाएगा ठीक उसी तरह हमारा ये कहना है कि आपको जो आठ सेज बचाना है न तो अगर आप आठ हटा दो तो बचा कितना 192 यानि आपके जो नंबर है वो 192 को डिवाइट करें और जब वो 192 को डिवाइट करेंगे तो तो आटोमेटिक वो दोसों को डिवाइड करने पर आठ से इसपल देंगे जड़ा हम देख लेते हैं बान नबे को डिवाइड करने वाले कितने नंबर है तो अगर हम देखें तो 643 गया तो ये दो की पावर अगर मुझे समझ में आ रहा है सही तो ये 6 हां इंटू 3 की पाव number of factor अगर आपको नहीं आते हैं तो मेरी वीडियो में आप number of factors, sum of factors, product of factors के सारे वीडियो आप चैनल के description box में या चैनल में सबसे पहले वीडियो जाएंगे सर्च करेंगे आपको number of factor मिल जाएंगे फिर वहां पर क्या करते हैं दोनों में एक चोड़ करके multiply कर देते हैं तो यहां पर यह करोगे 7 आएगा यह 2 आएगा यानि कि total number of factor of factor 192 के होते हैं 14 लेकिन आप समझेगा आपको सारे number नहीं बताने 6 फल 8 बचना है और इन 14 में जो number है जैसे 1 यह 92 को डिवाइड कर रहा होगा 2, 3, 4, 6, 8 खुद इसके बाद के number क्या है यह number हम नहीं लेंगे क्यों नहीं लेंगे क्योंकि 1, 2, 3, 4, 6 या 8 से बिवाजित करने पर कभी भी आपको सेसफल 8 नहीं मिलेगा सेसफल लेने के लिए डिवाइजर इनसे बड़ा होना चाहिए यानि टोटल 1, 2, 3, 4, 5, 6 फैक्टर हटा दो तो जो बचे हमारे पास कुल 8 ऐसे number है x के जो दोसों को डिवाइड करने पर 8 से स्फल देंगे और इस तरह से आपका option भी पूरी तरह से सही हो जाएगा जी हाँ दोस्तों इस तरह के और भी सिप्ट में कोशन आए है जो हम आगे देखेंगे लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए हम लोगों ने और लेडी टेक्नोमेंटरी को बेसिक टू एडवांस आपको पढ़ा भी दिया गया है डिस्कॉप्शन बॉक्स में देखिए प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है पूरी टेक्नोमेंटरी केवल आपके लिए PDF आपके लिए दी गई है सारा ISTD material आपके लिए है हमारे टेलीग्राम चैनल DAISTDX पर अबलोबल है तो जब सब कुछ अबलोबल है तो इंतिजार क्यों कर रहे हो जल्दी से हमारे टेलीग्राम चैनल DAISTD को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और दोस्तों के साथ दिल खोल कर सेयर करो अब बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले कोशन नमबर सत्रा कीओ तो दोस्तों हमारा अगला सवाल नमबर सत्रा टाइम इंडिसेंस रिलेटेड है जहां कहा गया है A और B एक ही समय पर क्रमसा X और Y स्थानों से एक दूसरे की और बढ़ते हुए चलना सुरू करते है A की चाल, B की चाल से 20% अधिक है तो अगर हम स्पीड आफ A को पहले B को अगर हम 5 माने तो इसकी स्पीड कितनी हो गई? 6 हो गई और मिलने के बाद दोस्तों जब कभी भी मिलने के बाद पहुचने वाला सीन होता है तो साइद मुझे नहीं बताना है आप लोगों को ये कौन से पहले से ही पता होगा अब देखिए इन्होंने का ये 6, ये 5 ये रूट इधर कर ले तो स्क्वाइर हो गया बराबर समय देखा जाए तो पहला वाला तो नीचे आएगा तो ये 5 गुड़े दो और ये आपको बताना है 5, 5 काट देंगे 2, 6 कर जाएगा तो x बराबर 18 बटे 5 यानि की 3 सही 3 बटे 5 घंटे में हमारे दूसरे भाई साहब y तक पहुचते हैं यानि की हमारा option भी पूरी तरह से सही है बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question नमबर 18 की तो दोस्तों हमारा जो 18 नमबर सवाल है ये question जबड़ जस्ती का complicated बनाया गया है आसान सा answer निकालना है बट उसके लिए क्या कह रहे हैं जो x है भाई साहब जो x है वो इन दोनों नमबरों का मध्यान पाती यानि की mean proportion मुझे लग रहा है कि आप जितने लोग यहाँ पर वीडियो देख रहोगे mean proportion आप लोगों को पता होगा ये निकालना है x का मारा क्योंकि हमको बताना है 2x upon y ये हमको अपने दिमाग में रखना है और y जो है वो तरतिया अनुपाती है तो तरतिया अनुपाती कैसे पता चलता है 38.4 upon 57.6 इसकल टो 57.6 upon y यहाँ से x और y को आपको निकालना है तरीका समझिएगा देखे x में सबसे पहले 2-0-2-0 यानि नीचे तो x में 10 आगया ठीक ये हमारा लिखा है 64 गुड़े 2 और अगर इसकी बात करें तो ये लिखा है 8 गुड़े 81 तो 64 से 8 16 से 4 और यहाँ 9 ये x का मान आ गया कुछे नहीं करेंगे छोड़ो देते y के पास जब हम आएंगे तो यहां से ये कट जाएगा और अगर हम देखें तो ये 4 से कट रहा है 4, 4, 4 9 और 6 8 और ये आया 12 तो ये 2 भी आ जाएगा ये 3 आ जाएगा तो अगर हम y बराबन निकालेंगे तो मुझे लग रहा है आ गुड़े 3 तो कि ये 2 4, 8 देखें कल्कुलेशन बला ध्यान से करना अब यहां पर इसको रख देते है 2, गुड़े 8 गुड़े 4, गुड़े 9 तो नीचे कितना रहेगा ये लाज 10 अब y कमान देखें तो 28, 10 मिलो 8, गुड़े 3 तो 3 त्याई तो 9 10 इसको यहीं खतम कल लेते है 8, 31, 24, 8, 6, 48, 4, 9, 36, 3, त्याई 9 तो एक देखें 2 बचा है एक 3 यानि आंसर हमारे पास आ रहा है 2 अनुपात 3 यानि कि आपका आप्शन A पूरी तरह से सही है जी हाँ दोस्तों थोड़ा सा प्रॉब्लम था अगर आप पेपर में हलका सा भी X और Y के मान में प्रॉब्लम कर गए तो यकीन माने समस्या ज़्यादा होगी अब देखें न mathematical calculation जहां पर जरूरी हो क्यों वहीं करिए otherwise calculation करने का सबसे सही step होता है जब हम अपने final answer को question दिया गया है यह board mass पर है ठीक है दोस्तों तो इसको करने की मुझे नहीं लगता जरूरत है आप सब लोग इतने efficient हो कि सबसे पहले आप bracket को solve करोगे फिर उसके बाद off को फिर उसके बाद division, multiplication, addition और subtraction को follow करते हुए आप अपने इस question का answer निकालोगे फिलाल मैं इसका answer आपको बता देता हूँ यह जो answer दिया गया है 16 and a 7 by 8 आपका answer है calculation करिएगा अगर आपकी calculation में problem आती है तो हम आपको अपने telegram channel पर इसका पूरा solution आपको भेज देंगे क्योंकि calculation है तो मुझे नहीं लगता है कि हम अपने वीडियो को ज़्यादा और बढ़ाएं इसमें कोई concept अलग से apply नहीं हो रहा है तो अब हम बढ़ेंगे अपने अगले portion नमबर 20 तो दोस्तों हमारा अगला सवाल नमबर 20 कुछ उस तरह से है कि एक तो triangle है ABC A, B, C जिसमें A, B और A, C बराबर है और यहाँ पर एक perpendicular डाला गया है BC पर L डाला गया है ठीक है फिर उन्होंने बताया है एक दूसरा triangle है D, E, F जिस पर A डाला गया है M और यहाँ पर यह दोनों बराबर है ठीक है अब इन्होंने बताया है कि इन दोनों का जो area का ratio है वो 9 और 25 है तो दोस्तों अगर देखे आपको पता है कि इन दोनों के अगर area का ratio 9 और 25 है तो भुजाओं में ratio 3 और 5 आ जाएगा और आपको बताना क्या है एक बार उपर इन दोनों का जोड़ बताना है यानि 8 और एक बार घटाना यानि answer आपके पास दिया गया है 4 यानि की option A सही हो जाएगा similarity का concept लगा दिया गया है बाकी इस question में कुछ नहीं करना है बढ़ेंगे दोस्तों अपने अगले question number 21 तो दोस्तों हमारा अगला सवाल number 21 कुछ इस तरह से है A can complete a certain piece of work in 40 days B is 20% more efficient than A and C is 28% more efficient than B they started work together they work together for 5 days then the remaining work will be completed by B in how many days तो दोस्तों समझेगा A ने काम को 40 दिन में कर दिया ठीक है उसके बाद हम देख लेते हैं A, B और C की efficiency तो इनकी अगर 100 है तो इनकी 125 है हम नहीं बोल रहा है सवाल ही बोल रहा है और फिर अगर B की 100 है तो इसकी है 128 तो अगर हम यहां से इनकी efficiency को calculate करें तो मुझे लग रहा है यह 20 मिल लही है हाँ, यहां पर 25 मिल लही है और यह मिल लही है 35 और आप समने जानते हैं कि जब अब देखें A का time भी दिया गया efficiency भी दिया गया है तो total work होता है time into efficiency यानि हमारे पास total work 40 गुड़े 20 यानि की 800 आया की नहीं आया पक्का फिर उसके बाद तीनों ने मिल करके तो तीनों को अगर हम देखें मिल करके तो तीनों को अगर हम मिल करके देखें तो 77 काम एक दिन में पांच दिन तक किया इन लोगों ने तो पांच दिन तक करने का मतलब है 385 कामिल लोगों ने कहले दें 35, 35, 35 तो बचा काम कितना 5, 1, 4 415 काम बचा जो किया है 25 की efficiency से ठीक है तो कितना time लगा 5, 45, 45, 15 यानि कि ये आगया 16 सही 3 बटे 5 दिन दोस्तों देखने में तो आपको बहुत ज़्यादा लिखावा दिखाई दे रहा था बट 1, 2, 3 maximum 4 इस टेप पर अगर आपके math के किसी भी question का answer आ रहा है तो उस question को बड़ा नहीं माना जाता है यानि कि हमारा answer D 16 सही 3 बटे 5 इसका सबसे सही उत्तर है और इसी के साथ हम लोग बढ़ेंगे अपने अगले question number 22 तो दोस्तों हमारा अगला सवाल number 22 भी DI से लिया गया है अब दोस्तों क्योंकि DI के question हम नहीं कर रहे हैं ये भी आपका बहुत आसान सा है mathematical calculation है इसमें भी आपका answer D यानि कि 3 सही है calculation कर सकते हैं बहुत ज़्यादा कोई difficult सा नहीं है केवल जोड़ना है और आपको answer से ज़्यादा बताना है तो कर लेंगे हम बढ़ेंगे अपने अगले question number 23 देखिए दोस्तों 23 इस बार का most calculator मुझे तो लग रहा है कि सबसे ज़्यादा calculation इसी में थी इन्होंने कहा है कि धाई वर्सों के लिए 10% के हिसाब से CI जो दिया गया है वो 1201 रुपए और 60 पैसे दिया गया है तो दोस्तों 10% के हिसाब से अगर आप CI निकालोगे तो हमने बताया था कि आप principal को अगर 1000 माल लो तो पहले साल में आपका 100 देखिए दोस्तों ये जो हम करते हैं इस method से आपको पता चल जाता कि ये पहले साल का ये दूसरे साल का ये तीसे साल का अलग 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 इंटेस पता चल जाता है तो इसमें 2 साल तो पूरे-पूरे हमको मिलेंगे 210 लेकिन तीसरे साल का ये जो भी amount है क्योंकि one third है तो उसको three से divide कर देंगे यानि तीसरे साल का जो हमें मिलेगा वो 121 बटे 3 यानि कि यहां से अगर हम देखेंगे तो आप देखिए तो ये आजाएगा 630 देखिए calculation करना है आप चाहे जैसे कर लीजे तो यहां देखेंगे तो ये दिया गया है 751 बटे 3 बराबर 1201 दसमलो 6 तो आपको 1000 बराबर बताना है तो 1000 बराबर 1201 दसमलो 6 गुड़े 3 गुड़े 1000 बटे इसको मैं मिटा रहा हूँ आप लोग देख लेंगे बटे 751 आप समझेगा calculation की बात है यहाँ पर calculation पर ध्यान देना है calculation पर ध्यान दीजे ये 0 की कोई ज़रोत नहीं इस 0 से आप एक खटा सकते अब देखे 751 को थोड़ी देर के लिए हम 0 अजिम कर ले और जब आप 750 को 1200 से करोगे तो देखे 750 का आधा होता है 375 देखेगा मैं जो कॉंसे बता रहा हूँ बस इसको देखे 1125 और यह 1200 तो यह मतलब इसका 1.5 ना होकर के लगभाग लगभाग यह हो जाएगा इसका 16 गुना हो जाएगा 750 के 16 गुना क्या आसपास और 16 यह होता है 48 या उसके आसपास का answer आएगा आप बहुत मोटी बात बता रहा हूँ ध्यान से समझेगा 751 को हमने 750 माल लिया तो उसका 1.5 मतलब हमने 15 से गुड़ा करते हैं मतलब 1.5 टाइमस में अगर हम देखें तो 1.5 टाइमस में आप देखें तो यह 5 के आसपास आ रहा है जो कि हमारा काम नहीं है 0 लगा हुआ है यहाँ पर तो 1.5 ही आ जाएगा तो नहीं आ रहा है फिर हमने क्या किया 1.6 के आसपास में मतलब 16, 43, 48 के आसपास का काम बनना है और 48 के वो एक ही option में था वो भी था आपका option D यानि कि इसका D option आपका पूरी तरह से सही है बढ़ेंगे अपने अगले question number 20 तो दोस्तों हमारा अगला सवाल question number 24 कुछ इस तरह से है 2 sin theta प्लस 15 cos square theta बराबर 7 तो हमको बताना है 10 cos 10 theta प्लस cos theta प्लस 7 theta ठीक है बताते है हम अपने option में देखे तो देखे इसका कोई भी एक complete number तो नहीं आने वाला यह तो हमको भी पता है यानि कि अगर हम अपने question में देखे तो नीचे denominator में 5 आ रहा है denominator में 5 आने का मतलब है कि cos theta में भी 5 आया ही होगा या sin theta में भी 5 आया है जहां पर उसका मतलब दो गुड़े यह होता है लंब बटे कण 5 प्लस 15 गुड़े आधार का square बटे 25 बराबर साथ लाना है तो देखे पांत यह 15 पचम 25 तो कैसे आएगा तो या तो 3 देखे अगर हम यहां 3 रग दे यहां 4 तो 16,43 जादा हो रहा है कटेगा भी नहीं हाँ अगर हम यहां पर 3 यानि 9 रग दे और यहां पर रग दे 4 तो 8,27,35 भाई आना अल्टिमेटली 35 बटे 5 है तभी 7 आएगा तो 4,28,29,37,35 इसका मतलब यह 4 है और यह 3 है और जैसे ही आप यह बता दोगे तो 10 थीटा आपका होता है लंब बटे आधार प्लस कॉस थीटा आधार बटे कर्ण प्लस सेक थीटा कॉस का जेश्ट उल्टा तो नीचे आया 15 15 आया यह आया 29 और यह 25 अब आप इसको सॉल्ट करोगे तो यह आजाएगा 54 बटे 15 थोड़ा सा सॉल्ट करते हैं इसको तो 18 बटे 5 का मतलब होता है 3 सही 3 बटे 5 यानि कि आपका option B पूरी तरह से सही है दोस्तों थोड़ा presence of mind टेक्नोमेंटरी में अपलाई करिए जहां पर थीटा नहीं है थीटा का मान नहीं रखेंगे देगे थीटा का मान होता तो आपको पहले ही दिग्या होता कि हाँ यहाँ पर हम थीटा रख दे आ जाया नहीं आएगा तो जाहिट सी बात है ट्राइटैंकल ट्राइंकल बना करके भी हम अपने question को solve कर सकते हैं और इसी के साथ दोस्तों बारी आ गई है हमारे आज के अपने आखरी सवाल यानि की question number 25 के तो दोस्तों हमारा अगला सवाल number 25 कुछ इस तरह से है PQRS एक चक्रिय चतुरबुज है जिसमें PQ बराबर, QR बराबर, RS बराबर, PS बराबर और PRQS को समधिभाजित करता है तो चक्रिय चतुरबुज आप सबको पता है एक circle के अंदर होता है ये हमारा चक्रिय चतुरबुज है PQRS तो PR जो है ये QS को आधा कर रहा है ठीक है दोस्तों ये property है जिसके बारे मैंने आपको जमेटरी में बताया भी है कि जब कभी भी चक्रिय चतुरबुज का एक diagonal दूसरे diagonal को अगर bisect करता है तो उसके उसमें जैसे ये किया ये diagonal कर रहा था तो PSR और PQR दो triangle बन जाते है तो इनकी corresponding sides का multiplication बराबर हो जाता है मतलब क्या कहने का है हमारा PS into SR बराबर हो जाता है PQ into QR के मैं आपको geometry पढ़ाते समय इसका proving भी बताऊंगा फिलाहाल ये आप वैसा ही समझ लीजिए जैसे this into this is equal to this into this code के cases में होता है तो यहाँ पर अगर हम देखे तो PQ तो हमारा X दिया गया है QR हमारा 16.8 है ये हमारा 14 है और अगर हम PS की बात करें तो 25.2 है तो कर लेते हैं 25.2 गुड़े 14 बराबर X गुड़े 16.8 कर देते हैं 14 एक्कम 14 दुना 28 बारा कटेंगे 12 दुना 24 बारा एक्कम 12 जी हाँ आपके पास आ चुका है X पराबर 21 यानि की आपका option सी पूरी तरह से सही है तो दोस्तों ये थे हमारे SSC CGL 2019 prelims के पहले दिन के second shift के 25 question जल्दी हम मिलेंगे आपको SSC CGL 2019 prelims के third shift के question के discussion के साथ तो दोस्तों अगर आपको हमारे दोरा बताए जा रहे हैं ये वीडियो और के questions समझ में आ रहे हैं आपको हमारा तरीका अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल The Study X को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको आपकी अपनी पढ़ाई को लेकर कोई भी confusion है किसी भी तरह का study material आप तक नहीं पहुँच पा रहा है अगर आपको हमारे ये previous year paper के PDF आपको नहीं मिले है तो ये हमारा WhatsApp नमबर है 7052692222 आप इस पर contact कर सकते हैं जहां पर आपको हर तरह का study material प्रवाइड कराया जाएगा मैं आपको बता देना चाहता हूँ हम जितना भी study material आपको देते हैं वो होता है पूरी तरह से free जी हां हम आप से किसी भी तरह का कोई भी charge नहीं करते हैं अपने इन study materials के लिए तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे अपने दोस्तों के शायर करना बिलकुल न भूले क्योंकि आपके द्वारा बढ़ाये गए number of likes हमें और प्रडिट करेंगे आपके लिए कुछ और बेहतर वीडियो बनाने के लिए तो दोस्तों मिलते हैं आपके पास अगले दिन अगली shift के question के discussion के साथ तब तक के लिए जय हिन